नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का The 10 Minutes Show में मैं उनती जयन आप सभी का Virides Institute के YouTube प्लेटफॉर्म पर स्वागत करती हूँ वंदन करती हूँ, अविननदन करती हूँ और उमीद करती हूँ कि आप सभी strengths होंगे मस्त होंगे और परिक्षा की तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे गर्मी के प्रकोम से बच्चे हुए होंगे है ना तो चल्दी से शुरू करते हैं आज का 10-minute show जिसके अंतरकत आपको आज मिलने मिलेगा विश्व और भारत में प्रथम 2024 यानि कि एक कुछ ऐसे तथ है आज आपसे अफ़गत कराए जाएंगे जो कि भारत में प्रथम हुए है विश्व प्रथम हुए है और वो सारे के सारे अपडेटि रहेंगे 2024 से तो सभी स्ट्रेंट जल्यली से क्लास में आ जाईए जुड़ जाईए और फटा-फट अगर क्लास में आ चुके तो वीडियो को लाइक और शेयर पड़ा-फट कर दिजे सभी स्ट्रेंट विश्व इंसिट्यूट की टेलीग्राम चैनल विश्व प्रथम चैनल विश्व इनसिट्यूट और साथ यस साथ यूट्यूब क्लास की वाकड़ी में हिमाचल प्रदेश में ग्रीन हाइट्रोजन प्रोजेक्ट शुरू किया गया है जो कि भारत का पहला है इसलिए अब चूकी पहला है तो याद करना भी हमें जरूरी है भारत में प्रतम हाइब्रिट तकनीक से इस्तमाल करने वाला स्टेडियम जिस स्टेडियम में हाइब्रिट तकनीक को स्थापित किया गया है वो भारत का पहला है और ऐसा बड़ा ही खुबसूरत स्टेडियम है जो कि धर्मशाला का स्टेडियम है सुन्दर भी और हाइब्रिट तकनीक को भी इसने अपने स्टेडियम में प्रियोग कि प्रिक्षा के लिए भारत की प्रिथम अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन जो है वो कोलकाता में स्थापित की गई कोलकाता टू हावडा और यह पानी की नीचे एक लंबी ट्रेल से गुजरने वाली ट्रेन होगी दुनिया का पहला ओम आकर का मंदिर कहां बनाया गया वह यह ओमकारिक्षन नहीं पूछा जा रहा है ओम आकर का मंदिर जो की वर्ल्ड का फर्स्ट है वो बनाया जा रहा है दुस्तों पाली राजस्थान में याद रखना पाली राजस्थान को अगला है फाइटर जैट जस तेजस है तो आपको fighter बिमान के रूप में भारत याद हो जाना चाहिए याद रखना दुनिया की पहली वैदे घड़ी आरे ये तो सबको पता है ये है उज्जेन में जो की उज्जेन के विकरम टावर में इस्थापित की गई है जो की दुनिया की पहली विकरम वैदे घड़ी है comment section में बताईए कि वैदे घड़ी के अनुसार एक घंटे में कितने मिनिट होते है comment section में बताईए वैदे घड़ी के अनुसार एक घंटे में कुल कितने मिनिट होते है फटाफट तरीके से आगे बढ़ूंगी मैं अगले वर्ल लेंडर फैक्ट के लिए और जो कि परिक्षा में महत्पून है बारत का सबसे नंबा सिग्नीचर सुधर्शन ब्रिच कहां पर है भाई याद रखना सिग्नीचर स्टे ब्रिच या फिर सुधर्शन सुधर्शन जवाएगा तो कृष्ण याद आने चाहिए और कृष्ण जवाएंगे तो द्वारी का गुजरात में याद आएंगे तो भई याद रखे ना इस तर्थे को परिक्षा की दरश्टी से इंपॉर्टेंट है पहला राश्य डॉल्फिन अनुसंदान के इंद्र कहा पर स्थापित किया गया तो भारत का पहला डॉल्फिन अनुसंदान के इंद्र पटना बिहार में स्थापित किया गया ये भी आपको ध्यान में रखना है गर्वपार्ट को सम्वेदानिक अधिकार बनाने वाला देश फ्रांस बना है ये भी याद रख लेना पहला सरकारी स्वामित OTT प्लेटफॉर्म सी स्पेस कहां पर लॉंच किया गया सी स्पेस जो कि गवर्मेंट एथॉर्टी के अंतर गताएगा OTT प्लेटफॉर्म सी स्पेस जो कि केरल में अपनाया गया है ये भी आपको याद रख लेना चाहिए बारत का पहला आयोवेदिक रेस्टरॉन सोमा इस आयोवेदिक रेस्टरॉन का नाम है सोमा ये नई दिल्ली में स्थापित किया गया है ये भी आपको द्यार में रख लेना चाहिए और आई बात है पहली बार इंसान में सुर की किड्नी का सफल प्रत्यारोपन कहां किया गया तो ये सयुप्त राज्य अमेरिका में किया गया है इंसान के अंदर सुर की किड्नी तरत रोग पहचान कर तो तरित रोख पहचान करने वाले नैनो सेंसर का अविशकार किस ने किया है यह भी आपसे पूछा जाएगा अच्छे से उत्तर देना और जिसको पता है वो भी मुझे उत्तर दे देना तो तरित रोख पहचान करने वाले नेनो सेंसर का जो विश्कार किया गया है वो IIT जोदपुर में किया गया है याद रख लेना जल जीवन मिशन के तहट घरों में नलका पानी उपलब्द कराने वाला जिला कौन सा है तो जल जीवन मिशन के अंतर गरू में नल का पानी उपलब्द कराने वाला है नीलगिरी और जो नीलगिरी है वो है तमिल लाडू में याद रख लेना Meningitis का पीका लगाने वाला प्रथम देश कौन सा है तो Nigeria Meningitis का पीका लगाने वाला प्रथम देश है आगे बढोंगी गुए थोड़ा सा फास्ट, भारत का पहला SKT-10E Electric Drum Truck Very important for all the competition exams भारत का पहला electronic drum truck कहां पर बनाया गया है तो भाया ये सैनी, इंडिया के दौरा बनाया गया है किसके दौरा दुस्टों? सैनी, इंडिया के दौरा इसको बनाया गया है चार दिन वर्क वीक वाला एशिया का पहला देश कौन सा है ये भी आपसे पूछा जाएगा तो अच्छे से बता देना वह देश है सिंगापुर तो ये भी यहां से आपकी प्रशन के लिए एक अच्छा उत्तर बन सकता है ये भी आपको ध्यान में रख लेना है ये सारे के स प्रशन आपकी परिक्षा के लिए महत्वपून है तो 10 मिट शो की अंतरगत आज मैंने आपको बारत की प्रथम कुछ तथे बताया है मैं उमीद करती हूँ ये तथे मेरे साथ ही आपने याद कर ली होंगे अगर नहीं किये तो वीडियो को फिर से देख ले ना विनर्स इ आइक कर देना शेयर कर देना और मुझे कमेंट सेक्षे रे बताना की वीडियो अच्छा लगा है या नहीं लगा मैं मिलती हूँ आपको सुभा आट बजे की करेंट अफेर्स की क्लास में और नो बजे आपको मिलती हूँ में 10 मिट शो में तब तक के लिए सभी को जय हिं जय बहर अपना ध्यान रखें अपनो का ध्यान रखें धन्यवाद दोस्तों